हेलो दोस्तों, इससे पहले हम लोगों ने एक वीडियो में देखा था what is art integrated learning और उसमें मैंने आपको इस क्वेश्चन के आंसर के साथ साथ में ये भी बताने की कोशिश की थी कि हम ई I L या art integrated learning क्यों करते हैं और कौन-कौन सी आर्ट्स हैं जिनको हम अपनी teaching learning स्ट्रैटेजीज में इन्वॉल्व कर सकते हैं। और ये वीडियो मैं आपको फॉर एन एग्जांपल बना रही हूँ जिससे आप थोड़ा सा आपका व्यू और क्लियर हो जाएगा इस बारे में कि हम किसी भी आर्ट को अपनी teaching learning में कैसे इन्वॉल्व करेंगे, कैसे integrate करेंगे। और मैंने कोशिश की है कि मैं एक ही learning, एक ही आर्ट को अपने पूरे चारों सब्जेक्ट से कोरिलेट करूँ और कैसे हम उसको इन्वॉल्व कर सकते हैं। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल है। इसको मैंने क्लास वन के लिए बनाया है, जैसे कि आप देख भी रहे हैं, जिसमें मैं उस आर्ट को मैथ्स, English, हिंदी, ईवीएस और ड्राइंग के साथ कोरिलेट करते हुए आपको बताऊंगी कौन सी activities हैं जो हम उनसे करवा सकते हैं। और इस वीडियो के लिए मैंने जो आर्ट को सिलेक्ट किया है वह है ओरिगेमी। ओरिगेमी जैसे कि आप जाते हैं, जानते हैं, पेपर फोल्डिंग है और बहुत ही फेमस है, बच्चे इसमें बहुत एंजॉय करते हैं, बच्चों को इसको करने में मज़ा भी आता है। तो मैंने इसमें बहुत ही सिंपल सी एक छोटी सी ओरिगेमी ली है जिसको हम कोरिलेट करेंगे अपने डिफरेंट सब्जेक्ट से। तो चलिए देखते हैं कि वह कौन सी ओरिगेमी है जो हम इसमें ले रहे हैं, उसको देखते हैं, उसके बाद में हम आपको इनका कोरिलेशन बताएंगे।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ओरिगामी डॉग बनाना सिखाऊंगी। इसके लिए आपको दो स्क्वायर शीट पेपर चाहिए और कुछ कलर्स। तो सबसे पहले हम लोग अपने फर्स्ट पेपर को डायगोनली फोल्ड करेंगे, फिर हम लोग इसको छोटा सा ट्रायंगल की शेप में बनाएंगे, फोल्ड करेंगे, फिर हम लोग इसको कलर करेंगे। फ्रेंड्स देखिए, हम लोग ने इसको ऐसे फोल्ड कर दिया है। अब हम लोग इसको छोटे से ट्रायंगल की शेप में करेंगे जिससे कि हम लोग इसका मुंह बना सकें और इसको रेड कलर से डार्क कर देंगे एकदम। अब हम लोग इसके नाक, कान और मुंह बनाएंगे। पहले हम लोग इसकी आंख बनाएंगे। फिर हम लोग इसकी छोटी छोटी आईब्रोज बनाएंगे। अब इसके हम लोग छोटी सी ट्रायंगल की शेप में नाक बनाएंगे।
और ये मुंह बन गया। और देखिए फ्रेंड्स, हमारे डॉग का फेस तैयार है। अब फ्रेंड्स, हम लोग इसकी दूसरी स्क्वायर शीट लेंगे और इसकी बॉडी बनाएंगे हम। इसको भी ऐसे डायगनली फोल्ड करना है और ऐसे छोटा से कर्व शेप में फोल्ड कर देना है। और ये देखिए इसकी बॉडी। अब पूंछ को हम लोग कलर कर देंगे अच्छे से, छोटा सा। और फ्रेंड्स देखिए हमारी बॉडी भी तैयार है। फ्रेंड्स देखिए हमने इसकी बॉडी और फेस दोनों बना लिया। अब मैं आपको सिखाऊंगी कि इसके फेस और बॉडी कैसे जोड़ना है। ये जो हमने बीच में गैप छोड़ा है, यहाँ पर हम लोग बॉडी घुसा देंगे और ये हमारा डॉग रेडी है। और मैं, मेरे पेट डॉग का नाम है ब्रूनो। Thank you friends.
फ्रेंड्स, अभी आपने देखा कि हम लोगों ने एक ओरिगेमी में एक छोटा सा सिंपल सा डॉग बनाया है, जिसमें बच्चों को हम लोगों ने फोल्डिंग सिखाई है, कलरिंग सिखाई है और कुछ नई नई चीज़ों के बारे में बच्चों को बताया है। तो बच्चे क्योंकि क्लास वन के हैं तो उनको इसको करने में बहुत मज़ा आता है। तो ये क्लास वन के लिए हम लोगों ने बनाया है। इसमें जैसे कि आप देख रहे थे कि इसमें जो मटेरियल का रिक्वायरमेंट है वो भी बहुत कम है, जिसमें एक छोटा सा आप थिक वाइट शीट ले सकते हैं। वाइट कलर मैंने इसलिए लिया है पेपर का ताकि आप उसमें डिफरेंट कलर्स बच्चों से करवा सकें, जो बच्चों को मज़ा आता है। और कलर पेंसिल्स की ज़रूरत है कलर करने के लिए, और हम अपने एज ए टीचर बच्चों के साथ में धीरे धीरे इन स्टेप्स को करेंगे तो बच्चे हमारे साथ एक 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 स्टेप करते जाएंगे। जब हमारा डॉग बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगा तो अगर बच्चे की फोल्डिंग भी गलत है तो प्लीज़ उसको आप करेक्ट मत कीजिए। ट्राई टू जस्टिफाई कि हाँ बच्चे ने जो बनाया है वो बहुत अच्छा है, बिकॉज़ हमारा जो पूरा ध्यान होगा वो हमारे प्रोसेस पर होना चाहिए, ना कि हमारे प्रोडक्ट पर। मीन्स हमारा कितना सुंदर डॉग बन रहा है इस पर हमें दिमाग कम लगाना है, इस पर ज़्यादा लगाना है कि बच्चा सारे प्रोसेस को अच्छे से कर रहा है कि नहीं। अब हम देखते हैं कि कैसे हम लोगों ने इसको कोरिलेट किया है अपने सब्जेक्ट से। सबसे पहले हम लेते हैं मैथ सब्जेक्ट, जिसमें मैंने आपको देखिए दो activities दी हैं। पहली है कि जिसमें हमने बताया कि आप बच्चे से ही कहेंगे कि हमने जो आज डॉग बनाया है उसमें आपने कई शेप्स को देखा। जैसे हमने पेपर को लिया तो स्क्वायर शेप था, फिर हमने उसको ट्रायंगल शेप में बनाया, फिर हमने उसकी जब आइज़ बनाई तो हमने सर्कल शेप यूज़ किया। आप बस बच्चे से यही कहें कि उन शेप्स को जो आपने during folding of this paper किया है उसको आप अपने हाथ से ड्रॉ कीजिए अपनी कॉपी के अंदर। दूसरा, आप उनको एक वर्क दे सकते हैं कि आप कोई भी एक ऐसा डिज़ाइन बनाएँ इन्हीं शेप्स की हेल्प से। जो शेप्स आपने ऊपर ड्रॉ की इनकी हेल्प से ही आप एक और डिज़ाइन बनाएँगे अपनी कॉपी में ही और उसको कलर करेंगे। ये आपका मैथ्स का वर्क हो गया। English में आप क्या कह सकते हैं कि give them a proper name to your pet dog. Means आप उसको बता रहे हैं कि नाम देना है, नाम से आप उसको नाउन से इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। प्रॉपर का मतलब आप बता सकते हैं कि इसका फिक्स्ड है तो ये प्रॉपर नाउन क्यों होता है। यहाँ आप उसको सिर्फ वर्बली थोड़ा सा बता दीजिए, नाउन का इंट्रोडक्शन है ये, मगर उसको आपको डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आप एक छोटा सा काम उनसे करवा सकते हैं कि इसी पेट पर जो आपने पेट का नाम दिया है इस पर आप कुछ चीज़ें इसके बारे में लिखिए, स्मॉल सेंटेंसेस, जैसे कि उसका नाम क्या है, वो कैसा खाना खाता है, उसको क्या खेलना पसंद है, ये तीन चार सेंटेंसेस बच्चे लिखेंगे। हिंदी में अगर आपको इसी आर्ट को integrate करना है तो आप सेम वही चीज़ दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ सिर्फ लैंग्वेज का डिफरेंस है कि आप अपने पालतू कुत्ते का कोई भी नाम सोचें और लिखें, या सिर्फ आपको बताएँ तो आप बच्चों को लिखना बता सकते हैं उसकी, क्योंकि इसमें हिंदी में मात्राओं की गलती बच्चों से होती है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको आप ठीक करेंगे। और उसके बारे में यानी कि अपने पालतू कुत्ते के बारे में कुछ पंक्तियाँ लिखें या बताएँ। क्लास में आप उससे बोलने के लिए भी कह सकते हैं इस चीज़ को। ये हमारा हिंदी से integration हो गया। ईवीएस में हम क्या करेंगे कि ईवीएस से हमारा integration का मतलब रहेगा, क्योंकि हम इसमें जनरली अपने एनवायरनमेंट से रिलेट करते हैं, तो हम इसमें बताएँगे कि कौन-कौन से एनिमल्स हैं बेटा, वो आप बताएँगे जिनको हम एज ए पेट अपने घरों में रखना पसंद करते हैं। ठीक है, तो उनके नाम या उनकी पिक्चर्स को हम इसमें पेस्ट कर सकते हैं और उसी पिक्चर्स को फिर हम पेस्ट करना बता दें कि आप उन पिक्चर्स को पेस्ट करेंगे। तो ये इस तरीके से आप एक ओरिगेमी बना करके किसी भी एक एनिमल की आप उसको अपने इन चारों सब्जेक्ट से कोरिलेट कर सकते हैं। अगर एक टीचर पूरी चारों subjects ले रहा है तभी भी आप ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप उसी ओरिगेमी को अपने यहाँ नोटिस बोर्ड पर उसमें चिपका दीजिए और चारों टीचर आपस में इसको सजेस्ट कर लें कि आज हमने ओरिगेमी कराई है, इसको हम अपनी क्लास में कैसे कोरिलेट करेंगे। तो मुझे लगता है कि इस पूरे प्रोसेस में, पूरे प्रोजेक्ट से आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे छोटी-छोटी आर्ट्स को हम अपने बच्चों से को सिखा सकते हैं और अपनी teaching learning प्रोसेस को इम्प्रूव और बेटर कर सकते हैं। Thank you for watching this video and if you like it try to subscribe it and share it with your friends also.